भूले कड़ बहू नजाने क्या काम होता है अरा कौन से शैर बजार में तु काम करती है बहुत सास से जीत तो सकती नहीं थी वहीं से चली जाती है लेकिन हाँ भूलने की आदत उसकी अब भी रहती है सुनो नाने जा रहा हूँ अफिस के लिए देर हो रही है तो ज़रा ये शर्ट प्रेस कर देना और हाँ प्लीज और कोई शर्ट धुली नहीं है तो थोड़ा ध्यान से करना ठीक है अरे हाँ हाँ पता है हर बात पर सिखाया मत कीजिए इस घर में शादी करके तो ऐसा लग रहा है कि सामाने अज्यान की क्लास ही चलती रहती है हर वक्त परिशान करके रख दिया है पती नहाने जाता है और बीवी लग जाती है पती की शर्ट प्रेस करने कि तभी बाहर से आवाज आती है कोई गरेब साध करोटी दे दे और बाबा भूखा करा है तरदार देवी बाबा को विक्षा देकर पुणिय कमाले देवी यह तो पुणिय की बात है कि बाबा दरवाजे ख़़ा है अब इसकी आवाज सासुमा को सुनाई नहीं देगी लेकिन मैं और यह कमरे में हलके से बात कर ले तो क्या आरे घूसी चिली आती है चलो पहले बाबा को यह रोटी देती हूं अब क्या था रिंग की जाती है बाबा को रोटी देने लेकिन पीछे जोड़ जाती है पती की शर्ट के उपर प्रेस वो भी घरमा-गरम अरे बाबा रोटी तो ले लो बस यह बता दो कि मेरी किस्मत कब जगेगी सुसूराल में ह भूलने की आदब कैसे ठीक होगी, कोई उपाय हो तो बता दो ना बाबा, बाबा घर के अंदर देखते हैं, तो एक घंटे बाद टीवी पर गजनी फिल्म शुरू होने वाली होती है, यादे ना, गजनी फिल्म जिसमें आमेर खान को भूलने की बिमारी होती है, और वो हर बाद को लिख कर याद रखता है, और बैटी हम बाबा है, और किसी सवाल और जीवन में दुख परेशानी का निजात है, हमारे पास, तुम्हे के काम करो, एक घंटे बाद टेलिवीजन के सामने बैठ जाना, और चुपल मत देह करे हो, न देख लेना, तुम्हे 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 सारे सवालों के जवाब में जाएंगे, अला, एक दिन आज जाए, निकालो खाना, सला देनी की दक्सिना भी, अरे बाबा जीवन से ये वाली समस्यां खत्म हो जाए तो समझे मेरे घर से आपका लंच पैक शुरू वो भी बिल्कुल फ्री में तब ही अंदर से पती के जोर-जोर से चीखने की आवाज आती है अरे क्या मजाग बना रखा है तुमने ये क्या है पूरी शर्ट जला दी तंग आ गया हूं मैं तुम्हारी भूलने के आदत से ये भगवान ये मेरा गधा जैसा बेटा सारा दिन जितनी कमाई नहीं करता उतना तो ये लड़की नुकसान करवा देती है बाबा लग रहा है कि कोई कमेंट हो गया है अंदर मुझ से आच्छा मैं ना एक गंटे बाद बैट जाओंगे फिल्म देखने विदाली जी अब तो आप जैसे ही वो घर के अंदर जाती है सामने पती खड़ा हुता है फटी शर्ट पहन कर अब कर यह बाबा आ गए थे तक्षिरा के लिए अब कर्म और ठर्म का लेखा जोखा भी तो सम्मालना है ना जीवन में तभी तो चली गे थी उन्हें रोटी दिन है वसी खुशी बात है बाबा ने कहा है कि एक गंटे बाद टीवी देखना और टीवी देखते ही मेरी ये का निजात निकल जाएगा और जो नुकसान हो गया है यहां वह क्या तेरा जोगी बाबा भरेंगे देखी प्लीज शर्ट पतल लीजिए ना नहीं आज तो मैं ऐसे ही जाओंगा ताकि लोगों को भी पता चले कि कैसी भुलकड बीवी के साथ निभा रहा हूं मैं शुकर मा लेगी फिर क्या था पती तो फटी शर्ट पहन को चला जाता है और एक घंटे बाद बहु कमरे में सू रही होती है कि सास आ जाती है अरे भुला कड़े तुझे तो फरक नहीं पड़ता लेकिन हम लोग परिशान हो चुके हैं जा तेरा बाबा बोल रहा था ना एक घंटे बाद टीवी देखना तो जा देख क्या पता कुछ सुधार हो जाए बहु टीवी खोलती है तो सामने चल रही होती है गजनी फिल्म जिसमें आमिर खान शरीर में या दीवार में लिखकर अपनी चीजों को याद रखता था उत्तिरी वा ये तो सिट में बड़ा सही आइड अरे तैरे बुआ सास आ रही है खाना बना लेना उसके लिए भी जी माजी बिल्कुल बना लूंगी और सुन कल वाला जो आठा बचा था ना उसकी दो रोटी बुआ सास के लिए बना देना आठा पढ़ा पढ़ा खराभी हो रहा है तो हुख फटा-फट रोटी बनाती है लेकिन तबी उसे ध्यान आता है कि बुआ सास की रोटी तो पुराने आटे से बनाने थी, वो पुराना आटा लेकर रोटी बनाकर उस पर पैंसिल लिख देती है, पुराने आटे की रोटी बुआ जी के लिए, अरे, क्या बन रहा है खाने में? भाबी, आपकी बगु की क्या हाल है? भूलने की बिमारी कम हुई या ऐसी ही तबाही मचा रखी है? अरे, क्या पताए, अब आज किसी बाबा से उपाए पता किया है, देखू जबाबी, या आप ही हो जो संभाल रही हो ऐसी बगु, हम लोगों से तो पता नहीं हो पाता या नहीं, तबी वहां बगु आ जाती है, हाँ, तबी तो मैं इनकी बगु हूँ, आपकी नहीं, वैस जैसे ही खाना खाने बैठती है, कि सास बोल पड़ती है, बहु, याद तो होगा नहीं, जो बोला था, याद करो, बुआ के लिए कौन से रोटी बनानी है, कहा था ना मैंने, जी, सब याद है, सब दिज ये लिजी, लेकिन जैसे ही बुआ सास की रोटी उनकी प्लेट में आती है, वो जोर-जोर से चिलाने लगती है, अच्छा, तो ये टोटका बताया है तेरे बाबा ने, जो कुछ भूलो लिख लो, क्यों? बहु को लगता है कि बुआ सास तारिफ कर रही है, अब क्या करें, याद रखने के लिए कुछ न कुछ तो करना होगा ना, वरना कुछ ताने बोलियां खाखा कर तो मैं परिशान हो गई सी, तो क्या कहा तेरी सास दे, बासी आटे की रोटी बुआ सास के लिए, बाबा, अरे, कैसी बात कर रही हो ना, नदरानी, मैं साय क्यों बोलूगी, जैसे आप को कैसे पता चला, क्योंकि तेरी भुलकड बहु ने ये लिखा है, बभु सब के सामने वो रोटी रख देती है, जिसमें लिखा होता है, बुआ सास के रोटी, बासी आटे की लिए प्तिशetten से बाइफ, ये कि बाइपे ये लिए, बासी बाता है, बासी आटे की बहु पर लाती है, बहुआ से लिए, बासी खोई रud, कि रजब लगूचों पrab के से किन ये शिए, भु पर रud रदयाता है, बासी सामन जशालनी ओंशाफों होता है, वे सामने जई सा